हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल K.S.Dharmik Baatein में। सावन का महीना चल रहा है और यह पावन महीना हिंदू धर्म में बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। sawan purnima को श्रावणी पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस दिन बहनें भाई की कलाई पर राखी बांधकर रक्षाबंधन का त्यौहार मनाती है। तो आइए जानते हैं कि सावन की purnima kab hai, साथ ही इस बार रक्षाबंधन किस दिन मनाया जाएगा। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अंठावन बजे से लेकर 31 अगस्त दिन गुरुवार को सुबह सात बजकर पाँच बजे तक रहेगी। ऐसे में श्रावण पूर्णिमा व्रत 30 अगस्त को होगा और स्नान दान 31 अगस्त को किया जाएगा। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण पूजा सुबह सात बजकर चौंतीस मिनट से सुबह नौ बजकर दस मिनट तक, चंद्रोदय का समय शाम छह बजकर पैंतीस मिनट तक, लक्ष्मी जी की पूजा का समय 30 अगस्त को रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से 31 अगस्त को प्रातः बारह बजकर चौवालीस मिनट तक, स्नान दान 31 अगस्त 2023 को सुबह चार बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट तक है। पूर्णिमा तिथि दो दिन है, जिसकी वजह से इस बार भी पहले की तरह रक्षाबंधन का पर्व दो दिन मनाया जाएगा। तो आइए जानते हैं इस साल राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है। इस साल 30 अगस्त बुधवार के पूरे दिन भद्रा रहेगी, जिस वजह से अगर आप 30 अगस्त के दिन राखी बांधना चाहते हैं तो रात नौ बजकर तीन मिनट के बाद राखी बंधवा सकते हैं। 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक शुभ समय है, इससे पहले आप राखी बांध सकते हैं। आपको बता दें कि भद्रा काल में कोई शुभ काम क्यों नहीं करना चाहिए। भद्रा शनिदेव की बहन का नाम है, जो भगवान सूर्य और माता छाया की संतान है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भद्रा का जन्म दैत्यों के विनाश के लिए हुआ था। ऐसा माना जाता है कि रावण को उसकी बहन ने भद्रा काल में राखी बांधी थी, जिसकी वजह से रावण का अंत भगवान राम के हाथों हुआ। इसलिए किसी भी शुभ काम को करते समय इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि भद्रा काल नहीं चल रहा हो।